नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल HankTheTank में। दोस्तों आज हम ग्रुप बाय के साथ roll up clause use करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं MySQL start कर देता हूँ। MySQL तो हम यूज़ करेंगे जो हमने टेबल बनाया था स्टॉक टेबल, उसी को यूज़ करेंगे। तो select star from stock table. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ आइटम्स है और मैंने कैटेगरी बनाया था इसमें। तो अभी हम कैटेगरी वाइज ग्रुप करेंगे जो हमने पहले भी किया था, पर ग्रुप करने के साथ हम इस बार रोल अप भी करेंगे, roll up clause का यूज़ करेंगे। तो सबसे सबसे पहले हम ग्रुप कर लेते हैं कैटेगरी वाइज। तो मुझे कैटेगरी और फिर कैटेगरी वाइज ग्रुप करना है और सम टोटल निकालना है उस कैटेगरी का, उस उस कैटेगरी का टोटल प्राइस कितना होता है वो करना है। तो हम आइटम अंडरस्कोर प्राइस फ्रॉम जो टेबल है उसका टेबल का नाम और फिर group by group by category. तो इससे हमारा जो कैटेगरी है वो ग्रुप हो रहा है, जूस दोनों एक साथ आ गया और फिर उसका टोटल प्राइस दिखा रहा है फिफ्टी प्लस फिफ्टी हंड्रेड और नूडल्स सॉफ्ट ड्रिंक्स सबका ये टोटल दिखा रहा है एक साथ ग्रुप करके। तो अभी अगर मुझे ग्रुप करने के बाद जो टोटल प्राइस आ रहा है हर एक हर कैटेगरी का, उनको फिर से मुझे प्लस करना है। अगर मुझे इन तीनों को प्लस करके ग्रैंड टोटल एक दिखाना है तो हम रोल अप का यूज़ कर सकते हैं। तो हम यहाँ यूज़ कर सकते हैं विद, उसके बाद स्पेस और रोल अप एक साथ होगा, कोई स्पेस नहीं होगा बीच में, R O double L U P. तो यहाँ देखिए ये 120 और 45 को प्लस करके 165 दिखा रहा है और कैटेगरी में दिखा रहा है नल, क्योंकि इस प्राइस का कोई कैटेगरी नहीं है। तो इस तरीके से हम हमारा सब टोटल्स का सम करके ग्रैंड टोटल दिखा सकते हैं। तो ये रोल अप से कर सकते हैं। और, और एक चीज़ है, जैसे कि अगर अगर मुझे ऐसा चाहिए कि यहाँ पे दो नूडल्स है टेन टेन दिखा रहा है और फिर उन दोनों को प्लस करके उसके नीचे उसका टोटल दिखाना दिखाना चाहिए। फिर जूस है यहाँ पे दो फिफ्टी फिफ्टी और उसके नीचे उसका टोटल दिखाना चाहिए। फिर उसी तरीके से सॉफ्ट सॉफ्ट ड्रिंक्स का भी। तो अगर हम इस तरीके से करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। आ, तब हमें आइटम नेम और कैटेगरी दोनों को ग्रुप करना होगा। और ये जो रोल अप है ये जिस जिस कॉलम को आप पहले देंगे ग्रुप बाय जिसको हम पहले करेंगे वो उसको प्रेफरेंस देता है। तो हम देखते हैं यहाँ पे, तो ग्रुप बाय कैटेगरी, पहले हमने कैटेगरी लिखा है यहाँ पे, उसके बाद हमने लिखा आइटम नेम, और फिर item name with roll up. तो यहाँ देख सकते हैं ये जूस दोनों एक साथ है, जो दोनों जूस था फिफ्टी फिफ्टी दोनों एक साथ है, और फिर उसका टोटल प्राइस दिखा रहा है हंड्रेड, फिर नूडल्स, फिर उसका टोटल प्राइस, फिर सॉफ्ट ड्रिंक्स, फिर उसका टोटल प्राइस, और लास्ट में उन सब का टोटल प्राइस। तो ये हम कर सकते हैं जब हम ग्रुप बाय करेंगे मल्टीपल कॉलम्स, तब हम ऐसा निकाल सकते हैं। हम इसको और थोड़ा बेहतर समझ सकते हैं अगर हम यहाँ पे आइटम का नेम डाल दें तो हमें पता चलेगा कि ये डबल जो जूस दिखा रहा है वो कौन सा आइटम है। तो हम यहाँ पे सिलेक्ट आइटम अंडरस्कोर नेम भी लिख सकते हैं, तो अभी थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा से रिप्रेजेंट होगा ये। तो यहाँ हम समझ सकते हैं कि मैंगो जूस, ऑरेंज जूस दोनों का फिफ्टी फिफ्टी और फिर उसका प्राइस है हंड्रेड। नल है क्योंकि इस तरीके का कोई आइटम नहीं है इसलिए नल है। और फिर नूडल्स दोनों एक साथ है, अलग-अलग नूडल्स है, उनका प्राइस दिखा रहा है। अब जो मैं बता रहा था कि ये प्रेफरेंस देता है जिसको हम पहले लिखते हैं, तो हम इसको उल्टा करके देखते हैं इस बार। उल्टा मतलब पहले आइटम नेम लिखेंगे और उसके बाद कैटेगरी, ग्रुप बाय पहले आइटम नेम, तो जिसको हम पहले लिखेंगे वो उसको प्रेफरेंस देगा। आ, क्या नाम है, कैटेगरी। तो यहाँ देख सकते हैं ये इस बार ग्रुप कर रहा है, पर आटा नू-, आटा नूडल्स को उसने पहले, मतलब आइटम नेम के हिसाब से कर रहा है, वो पहले नेम को प्रेफरेंस देगा फिर वो कैटेगरी वाइज देखेगा। तो पहले वो आइटम नेम को ले रहा है और फिर देख रहा है कि ये वाला आइटम कितने बार इस टेबल में आया हुआ है, इस टेबल में कितने बार है, पर ये एक ही बार है, तो वो उसको दिखा रहा है और फिर उसका टोटल प्राइस तो टेन है तो उसका टोटल प्राइस भी टेन ही होगा क्योंकि ये एक ही है। तो हर एक आइटम हमारा क्योंकि यहाँ पे सिंगल आइटम है तो ये हर एक आइटम को एक एक बार ला रहा है और फिर उसका टोटल दिखा रहा है। अगर हमारे पास सेम एंट्री दो होता, जैसे कि हमें मैगी है, अगर दो मैगी का एंट्री होता यहाँ पे, तो ये यहाँ पे मैगी को वो दोनों आइटम दिखाता, फिर उन दोनों को प्लस करके टोटल को दिखाता। तो क्योंकि हमने आइटम नेम को इस बार पहले रखा है तो ये इसको पहले ज़्यादा प्रेफरेंस दे रहा है, इसके हिसाब से ये ग्रुप कर रहा है, उसके बाद वो कैटेगरी वाइज देख रहा है। तो इस तरीके से हम रोल अप यूज़ कर सकते हैं जब हमें सब टोटल या फिर ग्रैंड टोटल निकालना हो।